Hello students, welcome to our channel. आज हम बात करेंगे Cbse बोर्ड के बारे में। क्लास ट्वेल्व का यहाँ पर आपको बता दें दोस्तों, कंपार्टमेंटल का जो 50 परसेंट जो कॉपी चेकिंग प्रोसेस है दोस्तों, यहाँ पर जो है Cbse बोर्ड ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। और जो आपको बता दें दोस्तों, ये जो कॉपी चेकिंग का प्रोसेस है आपका काफ़ी रफ्तार से चल रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि आपका जो है यहाँ पर सात दिन के अंदर जो है यहाँ पर Cbse जो है यहाँ पर कॉपी चेकिंग का प्रोसेस जो है कंप्लीट कर देगा। दोस्तों आपको हम क्लियर तरीके से बता दें, सात दिन के अंदर ऐसा हो सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि जो कॉपी चेकिंग प्रोसेस है स्पीडली बढ़ रहा है, तो हो सकता है ये तीन से चार दिन में हंड्रेड परसेंट होने का उम्मीद यहाँ पर बताया जा रहा है। उसके बाद अगर आपको बता दें यहाँ पर क्लियर तरीके से कि अगस्त के फर्स्ट और सेकंड डे में रिलीज़ रिजल्ट जो है रिलीज़ होने का यहाँ पर संभावना है दोस्तों। ऐसे में सारे बच्चों के मन में ये भी सवाल आ रहे हैं कि क्या कंडीशन होगा, डर भी है कि हम फेल करेंगे, पास करेंगे, और अगर फेल होंगे तो उसका क्या कंडीशन होगा, पास का क्या कंडीशन होगा। बहुत सारे बच्चे का मन में यहाँ पर सवाल आ रहा है। हम क्लास टेन के भी बारे में बात करेंगे, हम मॉडरेशन के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि मॉडरेशन जो एक ऐसा ज़रिया है जिससे बच्चे जो है यहाँ पर आ, आ, मतलब एग्ज़ाम में पास हो सकते हैं, यानी कि जो आराम से मॉडरेशन के ज़रिए पास होना ईजी होता है। तो हम इस पर भी बात करेंगे। दोस्तों आपको बता दें, हार्ड क्वेश्चन के चलते जो बच्चे फेल हो रहे हैं या मतलब मतलब दोबारा फेल हो रहे हैं, तो हो सकता है अगर मॉडरेशन अगर लाया जाए तो यहाँ पर वो बच्चे जो है फेल हो रहे हैं तो वो फेल ना हो, ऐसा हो सकता है। आपको बता दें यहाँ पर क्लास टेन का जो है यहाँ पर जो है पैंतीस परसेंट जो है यहाँ पर काम जो है यहाँ पर कॉपी चेकिंग प्रोसेस कंप्लीट कर लिया गया है और क्लास ट्वेल्व का पचास परसेंट यहाँ पर, यानी कि क्लास ट्वेल्व का जो रिजल्ट है वो पहले आएगा और क्लास टेन का बाद में आएगा, इसलिए जो यहाँ पर कॉपी चेकिंग प्रोसेस जो है क्लास ट्वेल्व का पूरी तरह से यहाँ पर कर लिया गया है। आपको बता दें यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर जो बोर्ड ने क्या बोला है, किस तरह से नंबर आपको देगी। तो आपको बता दें जो बच्चे पूरे ट्राई किए यानी सारे क्वेश्चन ट्राई किए, यानी जितने जो भी क्वेश्चन थे सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए, तो उनके लिए सोचना नहीं है, वो हंड्रेड परसेंट पास है। लेकिन जिस क्वेश्चन ने जिन स्टूडेंट ने जो यहाँ पर खाली पेपर छोड़ दिया है तो उनके लिए खाली पेपर में यहाँ पर आपको Cbse जो है नंबर नहीं देगी। अगर आपने मान लो उस क्वेश्चन को मान लो आधा भी अगर थोड़ा सा भी बनाया है उसको, मतलब उसको सॉल्व करने की कोशिश किया है, तो यहाँ पर Cbse जो है कहता है कि आधा नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, उससे अगर आप कुछ भी लिखते हैं तो उसमें, यानी कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप उस क्वेश्चन को ट्राई कर रहे हैं तो फिर भी आपको यहाँ पर Cbse जो है आधा नंबर दे देगी। और अगर उस क्वेश्चन के रिलेवेंट अगर आपने पूरे आंसर को लिखा है तो Cbse कहती है कि एक नंबर दिया जाए और बाकी जो डिपेंड करता है वो एग्जामिनर पर डिपेंड करता है पूरी तरह से, यानी मिनिमम जो है एक नंबर उसको मिलना चाहिए, Cbse का ये रूल कह रहा है, और मैक्सिमम जो है एग्जामिनर पर यहाँ पर डिपेंड करता है। दोस्तों आपको बता दें स्टार्टिंग के जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो भी अगर एमसीक्यू क्वेश्चन आपका ज़्यादातर अगर एमसीक्यू मल्टी चॉइस क्वेश्चन जो है सही होंगे तो यहाँ पर आपका जो है ना पास करने की जो चांस है वो ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। और जो पेपर अगर खाली छोड़कर आ गए हैं तो उनके लिए खाली पेपर पे यहाँ पर उनको नंबर यहाँ पर नहीं मिलने वाला है, ठीक है।
दोस्तों, हम जानते हैं कि आप सभी चाहते हैं कि मॉडरेशन जो ये पॉलिसी है इसको लाया जाए, तो आप लोग एक बार कमेंट में लिखें कि हाँ we want moderation. Actually moderation क्या है, दरअसल ये एक ऐसा प्रोविजनल है जिसमें उन छात्रों को यहाँ पर ग्रेस मार्क्स दिया जाता है जो नंबर से फेल होने वाले होते हैं। मतलब अगर आप कम नंबर से फेल हो रहे हैं तो मोडे मतलब मॉडरेशन करके उन्हें जो है पास कर दिया जाता है। इसके अलावा इस पॉलिसी के तहत जो छात्र मतलब छात्र छात्रों को प्रश्न पत्र में दिए गए जो है अत्यधिक जो है कठिन प्रश्नों या गलत प्रश्नों के लिए भी यहाँ पर ग्रेस मार्क्स देने का यहाँ पर प्रावधान है दोस्तों, यानी कि ग्रेस मार्क्स देकर उनको जो है पास यहाँ पर कर दिया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो मॉडरेशन में यहाँ पर अगर मॉडरेशन मॉडरेशन आता है तो इसका छात्रों छात्र छात्रों को यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनको काफ़ी यहाँ पर हेल्प होगा। और आप लोग एक बार कमेंट में मॉडरेशन के लिए आपका क्या सोच है, आप लोग एक बार कमेंट में बोल दें we want moderation. और अभी जो कॉपी चेकिंग प्रोसेस हो रहा है तो यहाँ पर आपको बता दें जो अभी मार्क्स हो रहा है उसमें आपको टेंशन नहीं लेना है, फेल या पास क्या होगा वो अभी जो है अभी आप लोगों को टेंशन नहीं ले रहा है, मतलब अभी जो है फाइनल यहाँ पर नहीं हुआ है मार्क्स। मॉडरेशन के बाद क्या फ़ैसला होता है, मॉडरेशन के बाद सारा कुछ आपको पता चलेगा, यानी आपका मार्क्स जो है मॉडरेशन के बाद जो है यहाँ पर पता चलेगा। और आप लोग एक बार कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और आप लोग कमेंट में सब लिखें we want moderation. और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर CBSE से रिलेटेड वीडियो आते रहेंगे, इसलिए thank you.